दोस्तों नमस्कार। तो आप भी अगर सैमसंग का स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हो, हाँ कर रहे हैं, मुझे पता है, ओके, आप सभी कर रहे होंगे, शायद से कोई ए सीरीज़, कोई जे सीरीज़, कोई एम सीरीज़, कोई ना कोई अलग अलग सीरीज़ के स्मार्टफोन आप यूज़ कर रहे हैं। लेकिन अगर आपको एप्लीकेशन लॉक करना हो, ऐप लॉक करना हो, तो क्या करना पड़ेगा आपको? इनबिल्ट ये फीचर्स सैमसंग नहीं देता, जैसे रेडमी, रियलमी दे रहे हैं, असूस भी दे रहा है, बहुत से कंपनियाँ देती है, ऐप लॉक इनबिल्ट होता है। ऐसे में आपको अगर ऐप लॉक करना है तो ज़रूरी है, क्योंकि कुछ ना कुछ इसमें कॉन्फिडेंशियल डाटा होता है, कई बार बच्चे उसमें एंटर कर लेते हैं या फिर कुछ वो वाला कंटेंट भी हो सकता है, इसलिए ऐप को लॉक करना ज़रूरी है। ऐसे में यहाँ पे आपको एस सिक्योर नाम का एक ऐप लॉक ऐप जो है वो डाउनलोड करना पड़ता है, जो कि सैमसंग का है, थर्ड पार्टी नहीं, जो कि आपको प्ले स्टोर से मिलेगा या फिर नहीं मिलता है प्ले स्टोर से तो आप गैलेक्सी स्टोर से ले सकते हो। A series, M series, J series सभी में काम करता है। लेकिन इसका एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है जो कि मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले बात की अगर आप ये इंस्टॉल करते हो एस सिक्योर, ओके, तो इसके अंदर आप जो भी ऐप को लॉक कर लेते हो, जितने भी ऐप आपने लॉक किए और वो पिन के साथ में करो या फिर फेस लॉक के साथ में करो या फिर बायोमेट्रिक के साथ में करो, लेकिन जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देते हो एस सिक्योर को, तो आपने जितने भी ऐप को अनलॉक कर रखा है, देखो आप जैसे कि मैंने सभी ऐप को अनलॉक कर रखा है और यहाँ पे मैं जो है वो एस सिक्योर को अनइंस्टॉल कर रहा हूँ, और जैसे ही अनइंस्टॉल करूँगा बाकी सभी एप्लीकेशन को जो मैंने लॉक लगा रखा था वो सब कुछ यहाँ पे डिसेबल हो जाएगा। तो मतलब ही क्या बनता है भाई, तो ऐसे में कोई भी बंदा आपके एस सिक्योर को अनइंस्टॉल कर सकता है। अब आप बोलोगे कि मैं एस सिक्योर को जो है वो हाइड कर दूंगा, हाइड करके मतलब नहीं भाई, जैसे आप हाइड करोगे ऊपर सर्च बार में आप सिर्फ आपने एस सिक्योर टाइप किया तो आपको वहाँ पे एस सिक्योर आ जाएगा, और जैसे ही इसके ऊपर टैग करोगे तो आप यहाँ पे लोकेट ऐप के ऊपर जाने के बाद में आप इसे ढूंढ पाओगे और वहाँ से उसे अनइंस्टॉल कर पाओगे। तो हो गई ना बात, यहाँ पे एस सिक्योर का यहाँ पे फंडा जो है वो समझ में आ चुका है। तो यहाँ पे आप कैसे एस सिक्योर के बिना, वो भी सैमसंग के आपके फ़ोन में ऐप लॉक है, इनबिल्ट है, ऑफिशियल है और आपको पता ही नहीं है, तो वो कैसे ढूंढा जाए। तो सैमसंग से एक रिक्वेस्ट है भाई, ये जो सौतेला व्यवहार करता है ना एम सीरीज़ के साथ में इधर उधर, तो ये गलत लगता है, क्योंकि इधर देना है उधर नहीं देना है। ए सीरीज़ में आपको सिक्योर फोल्डर मिलता है लेकिन अदर सीरीज़ में नहीं मिलता, तो वो लोग क्या करें, एक ये भी बात है। और रही बात ऐप लॉक की, इतने पैसे ले रहे हैं तो चिंदगिरी करने का मतलब ही क्या बनता है यार, दे दो यार ऐप लॉक जो हाइड करके रखा है जो बाहर निकाल दो, एस सिक्योर डाउनलोड करो, फिर ऐप को लॉक करो और उसे अनइंस्टॉल करने के बाद में तो फिर वही फंडा होता है। तो फिर ऐसे में आपको मैं आज बताने वाला हूँ, ज़्यादा बोर तो नहीं कर दिया यार बोलना मुझे, ओके। तो आपके फ़ोन में जो ऐप लॉक है वो कैसे आप बाहर निकाल सकते हो, अनहाइड कर सकते हो, और वो बहुत ही सिक्योर है, आप उसे अनइंस्टॉल भी नहीं कर सकते और ना ही वो किसी को दिखेगा, ना ही हाइड करने की ज़रूरत है। चलिए तो कैसे करते हैं आपको मैं बताता हूँ, पूरा देखना। और बिल्कुल ही ऑफिशियल है, सैमसंग के आपके फ़ोन में ही है और आप खुद उसे यूज़ कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, कैसे वो थोड़ा ध्यान से देखना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आपको सबसे पहले जाना है प्ले स्टोर के ऊपर, यहाँ पे आपको Activity Launcher टाइप करना है। आप देख सकते हो स्पेलिंग कौन सी है और यही है एप्लीकेशन जिसे आपको इंस्टॉल करना है। और डरिए मत, ये कोई भी आपके फ़ोन के कॉन्टैक्ट डिटेल्स, एक्सेस या फिर लोकेशन हिस्ट्री वगैरह कुछ नहीं लेता।
ये कोई हार्मफुल एप्लीकेशन नहीं है, बस सिंपल से इसे ओपन कीजिए। इस तरह से आपको लिख करके आएगा, लेकिन इसके बारे में डरने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ओके कीजिए, जो कि आपके एक्टिविटी जो फ़ोन के अंदर है उसको लोड करेगा। जो भी एप्लीकेशन है जो कि हाइड कर रखे है सैमसंग ने, फिर अदर ऐप वो लोड करता है एक्टिविटी को। ओके, और जैसे एक्टिविटी लोड होती है आपके सामने इस तरह से ऐप्स आ जाते हैं। और यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको दिखाई देगा ऐप लॉक, जो कि सिस्टम वाला है, डिफ़ॉल्ट है, एस सिक्योर नहीं या फिर थर्ड पार्टी भी नहीं है। इसे आपको सिंपल से टैप करना है। अब आपको दिखाई देगा यहाँ पे फर्स्ट पे dot com Samsung dot Android app lock, इसको आपको सिंपल से टैप करना है और ये आ चुका है आपका app lock, lock and mask app. इसे ऑन करें और इसके बाद में आपको पैटर्न, पिन या फिर पासवर्ड किसी से भी आप इसे सेट कर सकते हो। मैं पिन से सेट करने वाला हूँ, तो यहाँ पे मैंने पिन से सेट कर लिया है। अब इसके बाद में आपको ये पूछेगा ऐप लॉक टाइप कौन सा है, यानी कि आपको फेस लॉक भी रखना है और यहाँ पे बायोमेट्रिक भी रखना है। तो मैं बायोमेट्रिक रख लेता हूँ और ये मैंने स्टार्ट कर लिया है। अब यहाँ पे आपको लॉक करना है, एप्लीकेशन लॉक में जाइए, ऐड पे जाइए और मैं लगभग सभी को लॉक कर लेता हूँ। ओके, इस तरह से। और यहाँ पे अगर आप चाहते हो हाइड करना तो यहाँ से आप हाइड भी कर सकते हो ऐड करके। ओके, वो एप्लीकेशन स्क्रीन के ऊपर दिखाई नहीं देंगे। ओके, इस तरह से मैंने सभी एप्लीकेशन को लॉक कर लिया है। आप देख लो कि यहाँ पे ये भी गैलरी भी लॉक है। ओके, और यहाँ पे कॉल भी लॉक है। अब इसे मैं अनलॉक करूँगा। ओके, ये हो चुका है अनलॉक।
अब आपने कोई एप्लीकेशन जो है वो लॉक कर रखा है, जैसे कि मैं गैलरी में लॉक कर रखा है, मैं इसे अनलॉक करता हूँ और अनलॉक करने के बाद में इस तरह से अनलॉक हो जाएगा। अगर मैं बाहर जाता हूँ बैक में, तो अगर आप फिर से इसे ओपन करते हो तो अनलॉक रहेगा। तो ये आप जैसे ही फ़ोन को फिर से लॉक और अनलॉक करोगे, फिर बाद में ये आपका जो ऐप आपने अनलॉक कर रखा था वो फिर से लॉक हो जाएगा। तो आपको पहले एक बार फ़ोन को लॉक अनलॉक करना पड़ेगा, तभी यहाँ पे बाहर निकलने के बाद में आपके ऐप जो है वो लॉक होंगे। और जनरली एस सिक्योर के अंदर भी ऐसे ही होता है। तो यहाँ पे इस तरह से इसकी सिस्टम है और ये सिक्योर इसलिए है कि यहाँ पे आप अगर Activity Launcher को अनइंस्टॉल कर भी देते हो, जैसे कि ये है Activity Launcher, हमने किया इसे अनइंस्टॉल, आप देख सकते हो, फिर भी ये जो एप्लीकेशन है सभी लॉक रहने वाले। कैमरा में लॉक नहीं किया था, सॉरी, तो आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये लॉक ही है। ओके, ये नेटफ्लिक्स है, ये भी लॉक है। और रही बात यहाँ पे काइन मास्टर, ये भी लॉक है, फाइल्स ये भी लॉक है, तो सभी लॉक रहते हैं। और यहाँ पे एक अच्छी बात और यहाँ पे थोड़ी सी मुश्किल की बात यह है कि यहाँ पे इसको कोई भी अनलॉक नहीं कर सकता जब तक आप Activity Launcher नहीं डालोगे। और किसी को पता ही नहीं Activity Launcher क्या होता है, आपके सिवा किसी को पता नहीं होगा। ओके, तो आप जो है इसको कोई भी अनलॉक नहीं कर सकता। जैसे एस सिक्योर, आप यहाँ पे सिंपल से एस सिक्योर टाइप कर सकते हो और उसे अनइंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है और आप यहाँ पे ढूंढ भी नहीं सकते यहाँ पे Activity Launcher के सिवा कि कहाँ पे है आपका ऐप लॉक। तो यहाँ पे ये लॉक हो चुके हैं और यहाँ पे इसे कोई भी नहीं खोल सकता। अगर आपको यहाँ पे फिर से कुछ नए एप्लीकेशन ऐड करने हैं, लॉक करने हैं, जैसे कैमरा है जो कि मैंने यहाँ पे लॉक नहीं किया, मुझे कैमरा भी लॉक करना है, या फिर मुझे नेटफ्लिक्स या फिर गैलेक्सी स्टोर को अनलॉक करना है, तो फिर से मुझे क्या करना पड़ेगा, फिर से जाना है मुझे प्ले स्टोर में
और बस सिंपल से मुझे और एक बार डाउनलोड कर लेना है Activity Launcher. ओके, और जैसे मैं दोबारा से Activity Launcher डाउनलोड करता हूँ, यहाँ पे उसे ओपन करने के बाद में फिर से ये एक बार बोलेगा, बस इसे बस पाँच दस सेकंड का देर लगता है। और आपको अगर सिक्योर करना है आपके एप्लीकेशन को तो आप इतना तो कर ही सकते हो। और जैसे ही फिर से यहाँ पे आता है ये एक्टिविटी वाला हिस्सा, यहाँ पे आपको ऐप लॉक दिखेगा, इस पे ऊपर जाइए और यहाँ से आप जो है वो अपने किसी भी नए एप्लीकेशन को जो है वो लॉक कर सकते हो। जो भी यहाँ पे जो छूट चुका था, जैसे कि मेरे हाथ से छूट चुका था कैमरा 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 जो भी है अब यहाँ पे नहीं दिख रहा है, तो जो भी आप लॉक करना चाहते हो फिर से यहाँ पे लॉक कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। ओके, और आपको ये लॉक कर सकता हूँ मैं सभी एप्लीकेशन। अनलॉक करना है तो ऐसे अनलॉक भी आप कर सकते हो, सभी को टैप कीजिए, यहाँ पे आपको अनलॉक करना है, अनलॉक हो चुके हैं। ओके, और यहाँ पे आपको ऐप लॉक रखना ही नहीं है तो इसे टर्न ऑफ कर दीजिए, हो चुका है ऑफ, तो सभी एप्लीकेशन हो चुके हैं अनलॉक। इस तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे Activity Launcher का एपीके जो है वो आप अपने फ़ोन के अंदर रखिए, उसका बैकअप ले लीजिए और जब आपको लगे तब आप एपीके को फिर से इंस्टॉल करके आप जो है वो इसे यूज़ कर सकते हो। तो है ना सिक्योर। तो Activity Launcher आपको बस डाउनलोड करना है और सभी ऐप को इनबिल्ट आपके फ़ोन में जो ऐप लॉक है उससे लॉक करना है। कोई भी इसे ढूंढ नहीं सकता, कोई भी इसे ढूंढ करके अनइंस्टॉल नहीं कर सकता। आपके सभी ऐप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांगली यहाँ पे लॉक रहेंगे। ये बहुत ही अच्छा है जो कि सैमसंग ने जो है वो इनबिल्ट दे रखा है लेकिन हाइड करके रखा है, तो ये कहीं ना कहीं गलत लगता है। सैमसंग ने इसे हाइड नहीं करना चाहिए था। डेफिनेटली आपको ये ट्रिक और जो भी ऐप लॉक है जो कि इनबिल्ट था मैंने आपको बताया, आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना दोस्तों के साथ में। मिलता हूँ में, बाय बाय दोस्तों।